सो गाइस, क्या आपको भी इस तरह का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है जिसमें लिखा रहता है getthemostoutofyourphone app. इसके आगे यहाँ पर समवर फीचर इसे और permission to use your microphone. तो इस तरह का ये हमारा प्रॉब्लम है वो देखने के लिए मिलता है। तो देखिए आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपके फ़ोन की जो थोड़ी सी परमिशन मांगता है लेकिन आप उसे अलाउ नहीं करते, जिसकी वजह से आपको ये दिक्कत देखने के लिए मिलती है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको देखिए सबसे पहले मोबाइल की सेटिंग में आना होगा मेरे भाई। तो जैसे मोबाइल की सेटिंग में आएंगे तो आप देखेंगे कि आपको इस तरीके का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आप सभी को करना क्या है, देखिए थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐप्स का। ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप लोग देख पाइएगा कि यहाँ पर आपको इस तरीके का पेज दिखाई देगा। थोड़ा सा नीचे आएंगे, उसके बाद आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको एप्लीकेशन एक मैं बताता हूँ, वही एप्लीकेशन आपको सर्च करनी है और यहाँ पर आपको बिल्कुल भी उसके साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी है, नहीं तो आपके साथ दिक्कत भी हो सकती है। आपको फ़ोन एप्लीकेशन को ओपन करनी है। जिसे आप ओपन करते हैं यहाँ पर देखिए आप लोगों को ये मिल जाता है सेट, कौन सा ऐप सेट में करना चाहते हैं, कॉल या फिर नॉर्मल, तो आप उसे अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। और उसके बाद देखिए यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। देखिए चेंज सिस्टम सेटिंग, तो यहाँ पर आप इसको भी अलाउ कर दीजिएगा, ठीक है। अलाउ करने के बाद देखिए यहाँ पर परमिशन मिलती है। परमिशन में जो सारी चीज़ें हैं ना, इनको आप अलाउ कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए जैसे कि माइक्रोफोन का ऑप्शन होता है एक, तो ये माइक्रोफोन का जो ऑप्शन है उसे भी आप अलाउ करके रखिएगा। जो नोटिफिकेशन आता है, नोटिफिकेशन माई म्यूजिक एंड ये वाला भी ऑप्शन अलाउ करके रखिएगा। जैसे ये सारे ऑप्शन को ऑन कर देते हैं उसके बाद ये दिक्कत आपको दोबारा देखने के लिए नहीं मिलेगी। जब तक ये ऑप्शन ऑन रहेंगे तब तक आपका फ़ोन का जो डायलर है वो सही तरीके से वर्क करता रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिएगा।